हम बस 10 मिनट में नाश्ता तैयार करने वाले हैं और नाश्ता खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है, बनाने में बहुत आसान है और बहुत सिंपल रेसिपी है। हेलो फ्रेंड्स, मैं वर्षा येवले, मेरे चैनल पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। चले फ्रेंड, फिर आज की नाश्ते की रेसिपी शुरू करते हैं। तो चले फिर नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने 1.5 कटोरी सूजी ली है। आज का नाश्ता हमने सूजी से बनाया है। तो जिस कटोरी से मैंने 1.5 कटोरी सूजी ली है, उसी कटोरी से 1 कटोरी यहाँ पे मैंने छाछ ली है। अगर आपके पास छाछ नहीं है, दही है तो दही आप यहाँ पे डाल सकते हो। 1 कटोरी सूजी के लिए आधा कटोरी दही डाल दीजिएगा। यहाँ पे आज मैंने छाछ का इस्तेमाल किया है, घर में छाछ था तो मैंने 1.5 कटोरी सूजी के लिए 1 कटोरी छाछ लिया है। छाछ के साथ अच्छे से सूजी मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने छाछ के साथ अच्छे से सूजी मिक्स कर ली है। अब इसमें हम डाल देंगे 1 कटोरी पानी। तो पानी डालने के बाद फिर से अच्छे से हम सूजी को मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने पानी डाल दिया है और पानी डालकर अच्छे से सूजी मैंने पानी के साथ भी मिक्स कर ली है। बस यहाँ पे इतनी हमें सूजी मिक्स करनी है। अब क्या करना है, सूजी के ऊपर ढक देना है और ढककर हमें 20 मिनट के लिए सूजी रख देनी है साइड में। तो यहाँ पे मैंने सूजी को ढक दिया है और सूजी मैंने 20 मिनट के लिए साइड में रख दी थी। 20 मिनट के बाद आप देखिए किस तरह से हमारी सूजी बन चुकी है, बहुत बढ़िया तरीके से फूल चुकी है। तो अब इस सूजी में हमें डालने हैं सब्जियाँ। तो आपको जो मनपसंद सब्जी है सब इसमें डाल सकते हो। इसमें मैंने सिंपल प्याज, टमाटर, हरी मिर्च और धनिया पत्ती डाली है, बाकी कोई चीज़ डाली नहीं है। जो जो चीज़ें आपके पास है आप सब डाल सकते हो, आपकी मनपसंद सब्जी। यहाँ पे मैं बहुत सिंपल तरीके से नाश्ता बना रही हूँ, क्योंकि धनिया पत्ती, हरी मिर्च, प्याज, टमाटर और सूजी तो हर किसी के घर में रखी हुई होती है। तो बस हम सिंपल तरीके से आज ये नाश्ता तैयार करेंगे। तो अब इसमें हम डाल देते हैं नमक, और नमक डालने के बाद अब इसमें ना हम राई जीरे का तड़का लगाएंगे। 1 चम्मच ऑयल गरम किया है जिसमें थोड़ी राई डाली है, साथ ही में आधा चम्मच जीरा डाला है। राई जीरा अच्छे से फूल जाएगा, फिर राई जीरे का तड़का यहाँ पे नाश्ते में हमें डाल देना है। तो इससे स्वाद बहुत मस्त आएगा। तो अभी बस क्या करना है, सब चीज़ें अच्छे से हमें सूजी के साथ मिक्स कर लेनी है। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से सब चीज़ें सूजी के साथ मिक्स कर ली है, आप देख सकते हो बिल्कुल बढ़िया। अभी इसको ना हमें जैसे डोसे के लिए बैटर बनाना है बिल्कुल वैसे बैटर तैयार करना है। तो इसलिए इसमें मैं और पानी डाल देती हूँ और अच्छे से यहाँ पे डोसे जैसा बैटर हम बनाकर ले लेंगे। तो यहाँ पे अच्छे से हमें ये बैटर एक बार फेंट लेना है। तो यहाँ पे ना मैंने अच्छे से 2 मिनट बैटर को फेंट लिया था।
देखिए यहाँ पे ये हमारा अब नाश्ता बनाने के लिए बैटर तैयार हो चुका है। बहुत ही मस्त तरीके से यहाँ पे ये बैटर हमारा तैयार हो चुका है। अब इस बैटर में ना हमें सोडा वगैरह कुछ नहीं डालना है, मैंने सोडे का कुछ इस्तेमाल नहीं किया है। सिंपल सूजी के साथ ये नाश्ता बनाएंगे जो हमने बैटर तैयार किया है उसका। यहाँ पे हमारा परफेक्ट बैटर तैयार हो चुका है नाश्ता बनाने के लिए। गैस के ऊपर मैंने पैन चढ़ा दिया है। पैन में सबसे पहले ऑयल लगा कर लेंगे। यहाँ पे मैंने एक प्याज लिया है जिसका ऊपर का छिलका निकाल के प्याज चाकू में लगा दिया है और प्याज से यहाँ पे पैन में मैंने ऑयल लगा है। इस तरह से ना ऑयल लगाने के बाद ज़्यादा भी नहीं लगता और बड़े आसानी से पैन में ऑयल लग जाता है। तो अब अच्छे से हमारा ये पैन गर्म हो चुका है। तो अब इसमें हम डाल देते हैं हमारा नाश्ते का बैटर। आपको ना ये नाश्ता कितना बड़ा, छोटा, पतला, मोटा बनाना है आपके हिसाब से ये नाश्ता तैयार कर लीजिएगा। तो यहाँ पे मैं मीडियम नाश्ते बना कर ले रही हूँ। बड़ी आसानी से ये नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है। तो देखिए बहुत ही मस्त यहाँ पे मैंने एक नाश्ता तैयार कर लिया है। अब इस नाश्ते के ऊपर हमें ढक के रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। जब तक ऊपर से अच्छे से सूखता नहीं है तब तक ऐसे ही गैस के ऊपर पैन में ये नाश्ता रख देना है। ऊपर से नाश्ता सूखने के बाद हमें नाश्ते को पलट लेना है। आप देखिए अच्छे से नाश्ता सूख चुका है। तो अब इसको हमें पलट देना है। धीरे से हाथ से हम इसको पलट लेंगे। जब तक अच्छे से ये नाश्ता हल्के लाल कलर पे नहीं आता तब तक हमें अच्छे से नाश्ते को सेक लेना है। गैस को मीडियम रखना है और मीडियम गैस के ऊपर ही ये प्रोसेस करनी है। देखिए बहुत ही बढ़िया तरीके से यहाँ पे हमारा पहला नाश्ता तैयार हो चुका है। आप इसको सूजी के उत्तपम भी बोल सकते हो, सूजी का मिनी डोसा भी बोल सकते हो, या इसको आप सूजी का चिल्ला भी बोल सकते हो। तो यहाँ पे मैंने तो सीधा नाश्ता बोला है क्योंकि नाश्ता तो हर तरह का होता है ना। तो यहाँ पे हमारा पहला नाश्ता तैयार हो चुका है। तो बाकी के भी इसी तरह से बनाकर ले लेंगे। तो इसी प्रोसेस से मैंने बाकी के सब नाश्ते बना लिए थे। तो यहाँ पे मैंने सब गर्मा गर्म नाश्ता खाने के लिए तैयार कर लिया है। देखिए कितना मस्त यहाँ पे ये नाश्ता हमारा बन चुका है। आपको आज की नाश्ते की रेसिपी कैसी लगी कमेंट में बताना ना भूलिएगा। आपको वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर भी कर दीजिएगा और एक बार ऐसा नाश्ता ज़रूर खाइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे ऐसे ही कुछ न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।